Hello all, welcome to the new lecture of Indian geography. Geography का जो है हमारा ये नेक्स्ट लेक्चर है जिसमें हम एग्रीकल्चर रेवोल्यूशंस के बारे में पढ़ेंगे। previous year papers उठा के देख लेना, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। सो कौन-कौन से रेवोल्यूशंस हुए हैं खासकर इंडिया में, उनके बारे में डिस्कस करेंगे। और चलिए स्टार्ट करते हैं। आई होप आपने प्रीवियस लेक्चर देख लिए हैं, सभी लेक्चर जो है अपडेट किए जा चुके हैं एक्सेल शीट में। एग्रीकल्चर रेवोल्यूशंस की बात करें तो आपने mainly green revolution, white revolution, yellow revolution ये सुने होंगे, लेकिन इसके अलावा और भी जो है रेवोल्यूशंस हुए हैं। हो सकता है कि एग्जामिनर उन कुछ हटके जो है आपसे क्वेश्चन पूछ ले, अगर ये टॉपिक में से क्वेश्चन पूछता है। सबसे पहले राउंड रेवोल्यूशन, कुछ आ, समझने की बात यहाँ पे नहीं है, फैक्ट हैं और वो आपको याद रखने पड़ेंगे। राउंड रेवोल्यूशन की बात करें तो राउंड रेवोल्यूशन, राउंड क्या होता है आप समझ सकते हो, यहाँ तो अंडा होगा या ऐसी वैसी चीज़ होगी। तो यहाँ पे ये देखिए इसका आंसर होगा पोटैटो। राउंड रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड था? पोटैटो से रिलेटेड था, ठीक है। ग्रीन रेवोल्यूशन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको हम थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे आगे। ग्रीन रेवोल्यूशन की बात करें तो ये किससे रिलेटेड है? ये आपका फूड ग्रेन से रिलेटेड है, ठीक है। फूड ग्रेन से, वो भी कौन सी? राइस और व्हीट, ये दो मेनली इसकी प्रोडक्शन को इंक्रीज करने के लिए जो है ये रेवोल्यूशन लाया गया था। तो ग्रीन रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड है? फूड ग्रेन से। अगर वहाँ पे फूड ग्रेन्स है ऑप्शन में तो आप वहाँ पे वो टिक करेंगे, अदरवाइज राइस और या फिर व्हीट जो है यहाँ पे ज़रूर ऑप्शन में दिया गया होगा। ग्रे रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड है? ग्रे रेवोल्यूशन है आपका फर्टिलाइजर से या फिर वूल प्रोडक्शन से। ओके, फर्टिलाइजर्स या फिर वूल प्रोडक्शन ऑप्शन में होगा, उससे रिलेटेड आपका ग्रे रेवोल्यूशन। फिर आता है पिंक रेवोल्यूशन। पिंक रेवोल्यूशन जो आपका ऑनियन रहता है उसकी प्रोडक्शन के लिए, ठीक है। Pink revolution is related to onion. Onion का कलर जो है आपको रेड पिंक देखने को मिलेगा, पिंक कलर का, तो इससे आप याद रख सकते हैं कि ये ऑनियन से रिलेटेड। वाइट रेवोल्यूशन को भी हम पढ़ेंगे क्योंकि इंपॉर्टेंट है ये। वाइट रेवोल्यूशन जो है ये मिल्क प्रोडक्शन से रिलेटेड है, काफ़ी बार ये रिपीट होते हैं। एक तो ग्रीन रेवोल्यूशन रिपीट होता है, वाइट रेवोल्यूशन काफ़ी बार रिपीट होता है, तो ये दो चीज़ें हम थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे। फिर आता है आपका ब्लू रेवोल्यूशन। ब्लू रेवोल्यूशन की बात करें, ब्लू कैसा होता है? पानी होता है, पानी में होती है फिश, फिश से रिलेटेड है आपका ब्लू रेवोल्यूशन, ठीक है। फिशरीज, फिश प्रोडक्शन जो है उससे रिलेटेड है आपका ब्लू रेवोल्यूशन। रेड रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड है? मीट से रिलेटेड, ठीक है। मीट कैसा होता है? रेड होता है, या फिर टोमेटो भी हो सकता है, ठीक है। तो मीट या फिर टोमेटो से रिलेटेड है red revolution. Yellow revolution important है। येलो, येलो रेवोल्यूशन जो है आपका ऑयल सीड, यहाँ पे सीड होगा, ऑयल सीड प्रोडक्शन से रिलेटेड है आपका येलो रेवोल्यूशन, ठीक है। येलो रेवोल्यूशन ऑयल सीड से रिलेटेड है, याद रखना, ये इंपॉर्टेंट है, ये भी रिपीट होता है एग्जाम्स में। ब्राउन रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड है? तो ब्राउन रेवोल्यूशन जो है आपका लेदर से या फिर कोकोआ प्रोडक्शन से रिलेटेड है। मैक्सिमम टाइम आपको ऑप्शन में लेदर देखने को मिलेगा अगर ब्राउन रेवोल्यूशन आता है।
Then golden revolution, golden revolution important हो जाता है फ्रूट्स की प्रोडक्शन के लिए या फिर हनी हॉर्टिकल्चर के लिए, ठीक है। फ्रूट्स की प्रोडक्शन या हनी की प्रोडक्शन या हॉर्टिकल्चर के लिए जो है आपका गोल्डन जो है रेवोल्यूशन है। गोल्डन फाइबर रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड है? जब फाइबर आ जाएगा साथ में तब इसका प्रोडक्शन जो होगा वो जूट के लिए होगा, जूट प्रोडक्शन। और बात करें इंडिया की तो जब बांग्लादेश डिवाइड नहीं हुआ था पाकिस्तान से, जब बांग्लादेश भारत का ही पार्ट हुआ करता था स्टार्टिंग में, तो उस समय इंडिया जो है जूट प्रोडक्शन में नंबर वन हुआ करता था। लेकिन आज के समय में बांग्लादेश जो है नंबर वन है जूट प्रोडक्शन में, इंडिया सेकंड नंबर पे है, ठीक है। तो गोल्डन फाइबर किससे रिलेटेड है? जूट की प्रोडक्शन से रिलेटेड है। नेक्स्ट आता है सिल्वर रेवोल्यूशन। सिल्वर रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड है? एग से रिलेटेड है। पोल्ट्री प्रोडक्शन, ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है सिल्वर रेवोल्यूशन। एग या फिर पोल्ट्री प्रोडक्ट्स हैं उनकी प्रोडक्शन के लिए, ठीक है, एग या फिर poultry production. Silver fibre revolution, silver fibre ये कॉटन से रिलेटेड है, ठीक है। कॉटन की प्रोडक्शन के लिए जो है सिल्वर फाइबर जो है रेवोल्यूशन लाया गया था। ब्लैक रेवोल्यूशन इंपॉर्टेंट हो जाता है। ब्लैक रेवोल्यूशन पेट्रोलियम से रिलेटेड है। पेट्रोल जो है जो क्रूड ऑयल है वो ब्लैक कलर का होता है, ठीक है। सो ब्लैक रेवोल्यूशन जो है आपका पेट्रोलियम प्रोडक्शन से रिलेटेड है, ये याद रखना। जहाँ पे मैंने टिक लगाए हैं ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। सिल्वर रेवोल्यूशन है, ब्लैक रेवोल्यूशन है, ठीक है। इसके अलावा येलो रेवोल्यूशन है, ब्लू रेवोल्यूशन है, वाइट रेवोल्यूशन है, ग्रीन रेवोल्यूशन है। तो ये तो आपको भूलने ही नहीं है, बाकी भी आपको याद रख सकते हैं क्योंकि एग्जामिनर को पता है कि ये सारे जो रेवोल्यूशन हैं ये ऑलरेडी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, तो स्टूडेंट इनको पढ़ के चले जाते हैं। लेकिन बाकी के भी आपको पढ़ने हैं जो मैंने आपको बताए, ठीक है। सो इन पे ध्यान रखना। अब देखिए जो मेन तौर पे दो हमें रेवोल्यूशन पढ़ने हैं वो है green revolution and white revolution. तो ग्रीन रेवोल्यूशन की बात करें तो ग्रीन रेवोल्यूशन सबसे पहले ये टर्म यूज़ की गई थी विलियम गॉड के द्वारा, ये फैक्ट है, right. Father of green revolution पूछा जाता है तो ये है नॉर्मन बोरलॉग। देखो आप कंफ्यूज होते हो, father of green revolution M S Swaminathan. देखो father of revolution international level पे है नॉर्मन बोरलॉग। अगर ऑप्शन में दोनों दिया है, नॉर्मन बोरलॉग दिया है और साथ ही साथ में आपका जो एम एस स्वामीनाथन दिया है, तो आप वहाँ पे आंसर क्या करेंगे? आप आंसर करेंगे नॉर्मन बोरलॉग, क्योंकि ये इंटरनेशनल लेवल पे ग्रीन रेवोल्यूशन के फादर माने जाते हैं। सो यहाँ पे कंफ्यूज मत होना। इनको नोबेल प्राइज़ दिया गया था 1970 में, ठीक है, किस लिए? High yielding variety of seeds जो हैं ये इन्होंने तैयार किए थे वीट के, ठीक है। High yielding variety of seeds तैयार किए थे किसके? वीट के तैयार किए थे, इसलिए जो है इनको नोबेल प्राइज़ दिया गया था 1970 के अंदर नॉर्मन बोरलॉग को, इसलिए इनको फादर ऑफ जो है ग्रीन रेवोल्यूशन माना जाता है।
अब ग्रीन रेवोल्यूशन था किससे रिलेटेड? तो ग्रीन रेवोल्यूशन जो है राइस और वीट जो है इन दोनों की जो प्रोडक्शन है उसमें रैपिड इंक्रीज लाने के लिए जो है ये रेवोल्यूशन चलाया गया था। स्टार्टिंग में अगर हम बात करें तो इंडिपेंडेंस से पहले या फिर उससे कुछ पहले भी बात करें तो इंडिया जो है सेल्फ सफिशेंट नहीं था इनकी एग्रीकल्चर में। लेकिन अब आप देखेंगे India not only self sufficient, India जो है बाहरले देशों को भी जो है अपने जो प्रोडक्ट्स हैं वो एक्सपोर्ट करता है। तो अभी हम एग्रीकल्चर के फील्ड में सेल्फ रिलायंट हो चुके हैं पूरी तरह से। इंडिया के पास आपने देखा होगा पिछले एक दो साल में अपने जब कोरोना आया था उस टाइम जो है सब चीज़ें बंद हो चुकी थी, तो फिर भी इंडिया ने जो भारत ने अलग अलग पार्ट्स में जो है अपना अनाज पहुंचाया, कुछ गरीब परिवारों को जो रहते थे, ठीक है, प्रवासी थे, या फिर आप देखेंगे जो यूपी बिहार के अपने हिमाचल में भी देखे होंगे, तो उनको जो है फ्री जो अनाज वगैरह वो प्रोवाइड करवाया गया था डिपो के थ्रू में। तो ये जो है आप देखेंगे तो अभी के समय में इंडिया पूरी तरह से सेल्फ रिलायंट है एग्रीकल्चर के सेक्टर में, पहले नहीं होता था, इसलिए जो है ये रेवोल्यूशन चलाने पड़े थे। अब ये जो रेवोल्यूशन है ये डेवलपिंग कंट्रीज़ में ही है, क्योंकि डेवलप्ड कंट्री ऑलरेडी जो है डेवलप हो चुकी हैं, उनको ज़रूरत नहीं है, वो ऑलरेडी जो है सेल्फ सफिशेंट हो चुकी हैं। तो इंडिया एक डेवलपिंग कंट्री है, तो उस समय जो है यहाँ पे चलाया गया था। हालांकि अब जो है एग्रीकल्चर सेक्टर में हम सेल्फ रिलायंट हो चुके हैं काफ़ी हद तक। With the help of high yielding variety of seeds, good fertilizers. तो यहाँ पे एक तो सीड्स के बारे में फोकस किया गया कि अच्छी क्वालिटी के सीड्स जो हैं उगाए जाएंगे, एंड साथ ही साथ जो फर्टिलाइज़र होंगे वो भी जो है अच्छी क्वालिटी के हम यूज़ करेंगे, तैयार करेंगे। तो ये दो चीज़ों की प्रोडक्शन के लिए ग्रीन रेवोल्यूशन को चलाया गया था। तो खासकर ये दो फसलें याद रखनी है आपको, वीट और राइस, इसके लिए जो है ग्रीन रेवोल्यूशन लाया गया था नॉर्मन बोरलॉग के द्वारा। अगर इंडिया में बात करें दोस्तों, इंडिया में जो है father of green revolution in India पूछते हैं वो, तो तब आपका आंसर हो जाता है एम एस स्वामीनाथन। ठीक है, 1967, अ, 1965 में जो है ये, अ, रेवोल्यूशन स्टार्ट हुआ भारत में। फूड डेफिशिएंट इकोनॉमी से हम बढ़ गए world's largest leading agriculture nation से। ठीक है, तब हमारे पास फूड डेफिशिएंट कंट्री थी हम हमारी, ठीक है। तो अभी आप देखेंगे वर्ल्ड के लार्जेस्ट लीडिंग एग्रीकल्चर प्रोडक्शन में जो है हमारा हाथ है, और बाहरले देशों को में भी हम जो है अपना प्रोडक्ट्स को सेल करते हैं। अब ये जो ग्रीन रेवोल्यूशन 65 में स्टार्ट हुआ और 1978 में ख़त्म हुआ। ख़त्म होने का मतलब ये है कि तब वहाँ पे रैपिड प्रोडक्शन स्टार्ट हुई, लेकिन उसके बाद जो है हम क्या बन गए, सेल्फ रिलायंट बनने लगे। तो इस तरह से जो है ये इसका टेन्योर था। इंक्रीज इन एग्रीकल्चर प्रोडक्शन, तो कहाँ पे एग्रीकल्चर प्रोडक्शन ज़्यादा की गई, हरियाणा में, पंजाब में और उत्तर प्रदेश में यहाँ पे ज़्यादा फोकस रहा। ठीक है, सो यहाँ पे कंफ्यूज मत होना कि who is the father of green revolution, Norman Borlaug option में है तब आपने वहाँ पे आंसर देना है।
अगर दोनों ऑप्शन में है तब भी आपको नॉर्मन बोरलॉग ही देना है, अगर नॉर्मन बोरलॉग ऑप्शन में नहीं है तब आपने एम एस स्वामीनाथन को आंसर में लिखना है, ठीक है। सो इस तरह से आंसर आपने वहाँ पे देना है। तो ये हो गया आपका ग्रीन रेवोल्यूशन। अब बात करते हैं आगे वाइट रेवोल्यूशन की। तो वाइट रेवोल्यूशन की बात करें भारत में तो इसको ऑपरेशन फ्लड के नाम से भी जाना जाता है। तो ये भी क्वेश्चन काफ़ी बार रिपीट होता है, रिपीट होती है स्टेटमेंट कि which of the following revolution is called operation flood, मतलब किस ऑपरेशन, किस रेवोल्यूशन में ऑपरेशन फ्लड चलाया गया था। तो ऑपरेशन फ्लड जो है वाइट रेवोल्यूशन से रिलेटेड है, ये आपको याद रखना है। तो वाइट रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड है, हमने देखा था increase in the milk production, ठीक है, दूध की प्रोडक्शन को इंक्रीज करने के लिए हमने वाइट रेवोल्यूशन जो है चलाया था, ठीक है। सो आज के टाइम में आप देखेंगे इंडिया जो है वर्ल्ड का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है मिल्क की प्रोडक्शन में, ठीक है। And father of white revolution याद रख लेना, father of white revolution है डॉक्टर वर्गीस कुरियन जो है, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। एक तो वाइट रेवोल्यूशन काफ़ी रिपीट होता है, दूसरा आपका ग्रीन रेवोल्यूशन बहुत ही ज़्यादा रिपीट होता है। तो फादर ऑफ वाइट रेवोल्यूशन है डॉक्टर वर्गीस कुरियन, ठीक है। इसको ग्रीन रेवोल्यूशन से कंफ्यूज मत करना। ग्रीन रेवोल्यूशन अगर इंडिया के संदर्भ में पूछा जाएगा वहाँ पे फिर एम एस स्वामीनाथन होगा, लेकिन फादर ऑफ वाइट रेवोल्यूशन है डॉक्टर वर्गीस कुरियन। अब ये जो स्टार्ट हुआ था ऑपरेशन फ्लड 1970 में स्टार्ट हुआ था, राइट। एंड ये जो स्टार्ट किया गया था नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड के द्वारा स्टार्ट किया गया था। इसमें क्या है कि नया मेथड जो है इन्होंने तैयार किया एनिमल हस्बेंड्री का, और साथ ही साथ जो है फीड इंग्रेडिएंट्स को इंक्रीज़ किया। देखिए जो दूध है काऊ से जैसे निकाला जाता है तो दूध की प्रोडक्शन को इंक्रीज़ करने के लिए उन्होंने अच्छी क्वालिटी की फीड वगैरह जो है गाय गाय वगैरह को देने के लिए जो है उसको इम्प्रूव किया था, उसका कंपोजिशन जो है उसको अल्टर किया था। तो जो है यहाँ पे आपका वाइट रेवोल्यूशन जो है कामयाब बना था। तो बस यही है जो एग्रीकल्चर रेवोल्यूशंस हैं आपके, ये फैक्ट हैं, इनसे रिलेटेड डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो आपको ये ध्यान में रखना है, ठीक है। इसके बाद एक और लेक्चर होगा आपका जो क्लाउड्स के बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है, तो क्लाउड्स के बारे में आपको लोगों को बताऊंगा। फिर उसके बाद ट्वेंटी थर्टी तक जो है आपके लेक्चर्स हॉल्ट में रहेंगे, ठीक है। और पॉलिटी का लेक्चर साथ साथ में चलता रहेगा। Geography का लगभग कंप्लीट हो गया हमारा, वही एक लेक्चर बचा है। फिर पॉलिटी के लेक्चर में डेली एक एक डालता रहूँगा। और मेरा एक्चुअली टाइपिंग टेस्ट भी है ट्वेंटी नाइन को, so I have to prepare for that. तो हालांकि आपका सिलेबस हो चुका है, पॉलिटी का जो है कुछ टॉपिक बचे हैं, चार पांच टॉपिक बचे हैं, वो मैं साथ साथ कंप्लीट करवाता रहूँगा, डेली एक आधा लेक्चर जो है लेता रहूँगा, ठीक है। सो इसको रिवाइज़ करते रहिए, क्वेश्चन लगाते रहिए। मैंने आपको वेबसाइट बता दी है एग्ज़ाम वेदा से आप जो है क्वेश्चन लगाइए। एग्ज़ाम वेदा करके वेबसाइट है, इसकी एप्लीकेशन भी है प्ले स्टोर पे, इसको डाउनलोड करिए। टॉपिक वाइज जो है आपको वहाँ पे एम सी क्यूज़ दिख जाएंगे, तो वहाँ से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, बाय बाय।